Hello everybody, welcome to NEET pe Jeet series. मैं हूं अर्पित नेमा from favourite free learning platform, जहां पे आप सब पढ़ सकते हो physics, chemistry, maths, biology absolutely for free at LearnoHub.com। तो चलिए, अब ये वाला जो वीडियो है आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इसमें अपन, मैं बोल सकता हूँ कि ऑक्सीडेशन नंबर के एक टाइप के एप्लीकेशन के बारे में समझने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो बिल्कुल अपने नोट्स को साथ में रखना, और कंटिन्यू अगर नोट्स बना रहे हो तो बहुत अच्छी बात है, अगर नोट्स कंटिन्यू नहीं बना पा रहे तो एक काम करना, जो आप तुमने पुराने नोट्स बनाए होंगे उनको सामने रख के पढ़ना। ठीक है, तो चलो बिना कुछ देरी करे स्टार्ट करते हैं। चलो वीडियो की शुरुआत एक क्वेश्चन से करते हैं। अब ध्यान से देखना एक क्वेश्चन क्या बोल रहा है, find whether element in an oxidizing agent और अ Reducing agent. अब बताओ यहाँ पर एक ये जो आपको कंपाउंड दिए गए हैं या फिर जो एलिमेंट बोलना चाहो वो, ठीक है, ये एक Oxidizing agent है या फिर Reducing agent है, ये आपको बताना है। ठीक है, यहाँ पे ये Z होगा या फिर S होगा, है ना, ऑक्सीडाइजिंग है वो, ऑक्सीडाइजिंग नहीं है। ठीक, यहाँ पर आपको ये बताना है। अब ये निकालेंगे कैसे भाई, अगर मेरे पास रिएक्शन होती तो मैं बहुत इजीली निकाल लेता, है कि नहीं, रिएक्शन से तो अपन निकाल लेते हैं। अब इनको निकालेंगे कैसे, तो इसको मैं आपको बहुत सही से सिखाता हूँ, समझना अच्छे से, ठीक है, नोट्स निकाल के रखो। देखो तो इसको अपन समझते हैं कुछ ऐसे। सबसे पहले एक बात देख लेते हैं कि अपन रिएक्शन को या फिर इक्वेशन को किस तरीके से निकालते थे कि ये Oxidizing agent है, ये Reducing agent है। तो चलो आ जाओ बात करते हैं इसकी। सबसे पहले आपको दिया हुआ है M N O two plus H C L, यहाँ पर M N C L two और सी एल टू और वाटर बना रहा है। ठीक है, इतना ही क्लियर है। चलिए तो अपन इसको सबसे पहले आप कैसे निकालोगे कौन सा ऑक्सीडाइजिंग है, ऑक्सीडेशन नंबर से, ऑक्सीडेशन स्टेट से। तो चलो इसको निकालते हैं। यहाँ पर क्या आएगा देखो, एम एन ओ टू है तो ये हो जाएगा प्लस फोर। निकालते आता है ऑक्सीडेशन नंबर सभी को, नहीं आता तो एक बार देख लो। ठीक है, तो एम एन ओ टू का निकाल रहा हूं मैं, दोनों का एक में से एक एक का निकालेंगे अपन। ठीक है, तो एम एन ओ टू का निकाला हूं, तो क्योंकि मैंने एम एन का सिर्फ निकाला अभी, तो एक्स रख दूंगा मैं इसको, ठीक है, मुझे नहीं पता इसका, ठीक है, प्लस दो एटम है ऑक्सीजन के और माइनस टू होता है उसका ऑक्सीडाइजिंग नंबर, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा देखो, x is equal to minus four is equal to zero. Zero कब आता है, जब अगर कोई भी कंपाउंड के ऊपर एक भी चार्ज प्रेजेंट ना हो तो जीरो हो जाएगा, तो x is equal to हो जाएगा आपके पास प्लस फोर। बस इतना ही करना है आपको। ठीक है, तो ये हो जाएगा प्लस फोर, ये हो जाएगा माइनस टू, यहाँ पर माइनस वन प्लस वन। ठीक है, यहाँ पे कितना आएगा देखो, यहाँ पे जाएगा प्लस टू माइनस वन, ये जीरो, ये भी हो जाएगा आपके पास प्लस वन माइनस टू।
ये वाला भी सेम तरीके से निकलेगा। क्लोरीन का माइनस वन होता है, दो एटम है तो माइनस टू हो जाएगा, उस साइड जाएगा तो प्लस टू बन जाएगा। चलो अब इसको निकालते हैं। एम एन की बात करो, सबसे पहले तो देखो जो चेंज हो रहा है सिर्फ उसको ही देखेंगे, ध्यान से देखना। एम एन क्या चेंज हो रहा है, देखो एम एन फोर प्लस, यहाँ पर टू प्लस, बिल्कुल चेंज हो रहा है, तो यहाँ पर ऐसा एरो लगाने का और वापस इस तक ऐसे लेके जाने का, ठीक है, ये चेंज हो रहा है। अब ओ टू की बात करो, ओ टू चेंज हो रहा है क्या? नहीं सर, माइनस टू से माइनस टू ही है, नहीं हो रहा। हाइड्रोजन चेंज हो रहा है क्या? नहीं, ये, ये माइनस वन है, ये प्लस वन है, हाइड्रोजन का आपसे माइनस देने लगा, ठीक है, ये प्लस वन, ये माइनस वन, देखो प्लस वन प्लस वन बिल्कुल भी चेंज नहीं हो रहा है, ठीक है, तो ये भी चेंज नहीं, ये भी चेंज नहीं। सी एल की बात करो, सी एल माइनस वन है, यहाँ पर भी माइनस वन है, यहाँ जीरो है, तो मतलब इन दोनों में चेंज हो रहा है, किसमें? ये वाले क्लोरीन में और ये वाले क्लोरीन, दोनों के दोनों चेंज है, ठीक है, दोनों के दोनों क्या है यहाँ पर? चेंज है, ठीक है। अब उसका चेंज बताओ कि यहां पर ऑक्सीडाइजिंग वाला है या फिर रिडक्शन वाला, चलो देखते हैं। प्लस से फोर से प्लस टू जा रहा है, मतलब पॉजिटिव चीजें कम हो रही हैं, और पॉजिटिव चीजें कम हो रही मतलब कि नेगेटिव बढ़ रहा है। नेगेटिव कब बढ़ता है? नेगेटिव जब बढ़ता है जब आप इलेक्ट्रॉन को लेते हो, बहुत अच्छे, ठीक है। तो यहां पर ये क्या हो जाएगा, इसका हो रहा है भैया रिडक्शन, इसका हो रहा है रिडक्शन, मतलब कि इसने क्या करा होगा, इलेक्ट्रॉन को दिया होगा, ठीक है, इलेक्ट्रॉन को लिया होगा अपने साइड, मतलब सामने वाले ने दिया तभी तो उसने लिया। तो ये क्या है, एक बहुत ही अच्छा Oxidizing agent. Oxidizing agent की मतलब कि ये यहाँ पे इसका मतलब क्या है बताओ, क्योंकि ये किसी से ले पा रहा है तो सामने वाले को उसने ऑक्सीडाइज कर दिया होगा ना, उसने ले लिया तो उसने दे दिया, और दे दिलवा सकता है अगर, तो वो Oxidizing agent, ठीक है। तो समझ में आ गया। चलो अब सीएल की बात करते हैं, ये जरूर लिखेंगे कि क्या कैसे है ये, क्योंकि ये प्लस फोर से टू जा रहा है प्लस टू, इसलिए ये रिडक्शन हो रहा है, ठीक है, Oxidizing agent. चलो दूसरी बात करते हैं, आ जाओ। अब देखते हैं सीएल का। सीएल में हो रहा है minus one two zero, minus one में कुछ तो प्लस करना पड़ा होगा तभी तो जीरो पे आया होगा, नंबर स्केल सबने पढ़ा है, माइनस वन में प्लस वन करना पड़ा होगा तभी जीरो आया है। प्लस कब होता है, जब आपने एक इलेक्ट्रॉन दिया होगा, ठीक है, उल्टा चल रहा है यहाँ पे, केमिस्ट्री है, दिया होगा तब जाके प्लस होगा, ठीक है। और अगर दिया है तो आपका क्या हो गया भैया, ऑक्सीडेशन, क्योंकि आपने सामने वाले को एक इलेक्ट्रॉन दिया है, ठीक है, उसने लिया है तो आपका, आपने उसका क्या करा दिया, रिडक्शन, तो आप क्या हो गए, एक Reducing agent हो गए।
तो आप बहुत अच्छे से ये बता सकते हैं कि Reducing Agent कौन है, HCl, और यहाँ पर MnO2 क्या है, एक Oxidizing Agent है। बहुत ईजी, मस्त लगा ना। चलो तो ऐसे ही आपको निकालना है। सेम इसमें है केस, देखो ये वाला आप भी कर सकते हो, ठीक है, होमवर्क, लेकिन मैं आपको थोड़ी सी हिंट दे देता हूँ, बाकी आप बताएँगे इसमें, ठीक है। चलो आ जाओ। Cu है, Cu का ऑक्सीडेशन नंबर कितना होगा? सबसे पहले एक एक का एलिमेंट का मैंने बोला ही था कि मैं निकाल के दिखाऊँगा। देखो तो Cu two plus है और O है, तो यहाँ पर two x minus two is equal to zero, तो एक्स इज इक्वल टू क्या जाएगा, प्लस वन आएगा, ठीक है। तो ये प्लस वन में है, ये माइनस टू में है, ठीक। यहां पर देखो इसका कितना आएगा, ये भी प्लस वन में है, ये इसका माइनस टू है, ठीक है, क्योंकि एलिमेंट्री फॉर्म में है प्रेजेंट ये, ठीक है, किसी से जुड़ा नहीं है, इसलिए इसका जीरो है। Cu अकेला बैठा हुआ है, खाली बैठा हुआ है। S की बात करो, S कितने में प्रेजेंट है, देखो ये माइनस टू में है, ये प्लस टू में होगा, ऑक्सीजन तो इसमें ही रहता है ना, ठीक है। ये माइनस टू में है, ये प्लस फोर टू में होगा। एक बार चेक कर लो भाई अच्छे से, सही लिखा है कि नहीं लिखा, ध्यान से देख लो एक बार। देखो minus two into two oxygen का, तो माइनस फोर हो गया, कंपाउंड के ऊपर कोई चार्ज नहीं तो जीरो हो गया, और अगर वो साइड जाएगा माइनस टू तो वहां पे माइनस फोर तो कितना हो जाएगा, प्लस फोर। बहुत अच्छे, ये प्लस फोर में है, ठीक है। और ऑक्सीडाइजिंग मतलब ऑक्सीजन से सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव तो कोई नहीं है फ्लोरीन के अलावा, तो नेगेटिव कैसे लगा, प्लस कैसे लगा दिया, माइनस आएगा ना, बिल्कुल ठीक है, ठीक है। तो यहां पर आएगा आपके पास कितना, प्लस फोर, ये हो जाएगा आपके पास प्लस फोर, और ये कितना होगा, माइनस टू। क्लियर है ना, ठीक है। देखो बिल्कुल भी नहीं घबराना ना। अब ये बता दो, यहां पर कॉपर प्लस वन में है और ये जीरो में चला गया, तो इसने क्या करा, नेगेटिव ऐड करा होगा, ठीक है। ये आपके पास माइनस टू में है और बहुत अच्छी तरीके से ये सब बन गए, प्लस फोर बन गए। अब यहाँ पर आप बताएँगे कि यहाँ पर कौन सा Reducing Agent है, कौन सा Oxidizing Agent है, जल्दी से मुझे कमेंट में बता देना। अब सर क्योंकि हमने अगर पीछे बात करी थी, यहां पर हमें ऐसा लिखा हुआ था, ऐसा, यहां तो रिएक्शन ही नहीं है, कैसे निकालना है फिर, है कि नहीं, यहाँ तो रिएक्शन ही नहीं है, आप कैसे बोल दूं कि ये Oxidizing Agent है, Reducing Agent है, क्या कर रहे हैं ये हमें पता ही नहीं है, ठीक है। तो आओ मैं बताता हूँ, ध्यान से सुनना। हर एक एलिमेंट की एक मिनिमम ऑक्सीडेशन नंबर होती है, एक मैक्सिमम ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन नंबर होता है, ठीक है, वो मैं आपको बताता हूं, ध्यान से देखो। अगर मैं बात कर रहा हूं किसकी, कार्बन की, ठीक है, एक एलिमेंट का नाम होता है कार्बन, ठीक, क्लियर। अब मैं यहां पर लिख रहा हूं मैक्सिमम ऑक्सीडेशन नंबर और एक मिनिमम ऑक्सीडेशन नंबर, ठीक है। मैक्सिमम मिनिमम में दोनों में एम आ रहा है, इसीलिए अपन लिखते हैं हाईएस्ट ऑक्सीडेशन नंबर, ठीक है। तो ये हो गया आपका कार्बन, हाईएस्ट ऑक्सीडेशन नंबर और लोएस्ट ऑक्सीडेशन नंबर, ऐसे, ठीक है, ठीक। अब बताओ और कार्बन जो है वो कितना ज्यादा ऑक्सीडेशन नंबर शो कर सकता है, मैक्सिमम बताओ उसका, प्लस फोर, ठीक है। तो ये शो कर सकता है प्लस फोर, और लोएस्ट कहां तक जा सकता है, माइनस फोर तक, बिल्कुल सही, माइनस फोर तक, ठीक है, क्लियर। अब देखो और दूसरी की बात कर लो, नाइट्रोजन की बात कर लो और सेम उसकी फैमिली में फास्फोरस की बात कर लो, मैक्सिमम कितना शो कर सकता है ये, प्लस फाइव, लिख दूं प्लस फाइव, ये भी प्लस फाइव, ठीक है। और ये मिनिमम कितना शो करेगा, माइनस तीन, और ये भी माइनस तीन, इतना ही शो करेगा, ठीक है। क्रोमियम की बात करें अगर सी आर की, मैक्सिमम कितना शो करेगा, देखो प्लस सिक्स, मिनिमम कितना करेगा, जीरो, ऐसे ही करेगा। एम एन की बात कर लो, मैग्नीज की, मैग्नीज कितना शो करेगा, प्लस सेवन और मिनिमम जीरो, ठीक है। ऑस्मियम की बात कर लो, वो कितना शो करेगा, प्लस एट, और मिनिमम आपका कितना करेगा बताओ, ये जीरो। देखो प्लस एट करेगा कि नहीं करेगा वो आपको देखना, ठीक है, ये बता देना मुझे। बाकी ये तो ऐसे शो करेंगे, ठीक है। हाइड्रोजन की बात करो कितना करेगा, वो तो सर वन ही वाला है, ठीक है। ऑक्सीजन की बात करो तो जो ऑक्सीजन है वो कौन सा शो करेगा, देखो हाईएस्ट कितनी शो करेगा वो, highest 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 show करेगा वो प्लस टू और लोएस्ट माइनस टू, ऐसे ही शो करेगा, ठीक है। अब एक और बचता है, ध्यान से बताओ, एम एन हो गया अपना, ये हो गया, ये हो गया, और कोई बचा है क्या? नहीं बचा। चलो अपन आगे समझते हैं। कोई भी चीज अगर हाईएस्ट ऑक्सीडेशन नंबर शो कर रही है तो क्या और प्लस इसके हो सकते हैं, क्या और प्लस बना सकता है ये? ध्यान से सुनो क्या बोलना चाह रहा हूं मैं, ध्यान से देखना, ठीक है। ये देखो, अगर मैं बात कर रहा हूं हाईएस्ट ऑक्सीडेशन नंबर की, सी की बात कर लो, प्लस फोर पे ये प्रेजेंट है, अगर क्या ये इससे ज्यादा, इससे ज्यादा और ऑक्सीडेशन नंबर शो करता है, जैसे कि सी प्लस फाइव कर दे या फिर सी प्लस सिक्स कर दे, ऐसा हो सकता है क्या बताओ? दोनों ही पॉसिबल नहीं है, दोनों ही पॉसिबल नहीं है, ठीक है। अगर ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ता, मतलब इसने अपना एक इलेक्ट्रॉन ये डोनेट कर रहा है, मतलब इस क्या कर रहा है, ये अपने आप को ऑक्सीडेशन करा रहा है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा भाई, एक Reducing agent, Reducing agent. समझे? फिर से समझो, चलो देखो फिर से समझो, ध्यान से देखना, ठीक है। मैंने क्या बोला, अब अलग तरीके से, प्लस फोर से प्लस फाइव ये जाएगा ही नहीं, क्यों? इससे ज्यादा तो वो जा ही नहीं सकता, ठीक। और अगर क्यों इस, इस साइड वो जा नहीं सकता तो इसका पॉसिबल क्या नहीं है, ऑक्सीडेशन पॉसिबल नहीं है। Oxidation is not possible, not possible, ठीक है, क्लियर हो गया, ठीक है। तो क्योंकि ऑक्सीडेशन पॉसिबल नहीं है तो इसका क्या होगा, इसका होगा सर रिडक्शन। और अगर इसका रिडक्शन होगा तो क्या होगा इसका, सर इसके प्लस कम होंगे, मतलब सी प्लस थ्री बना सकता है, सी प्लस टू बना सकता है। क्लियर हो गया, ठीक है। और अगर ये प्लस थ्री प्लस टू बना रहा है सर, इसका मतलब क्या है ना कि इसका हो रहा है रिडक्शन, और जिसका होता है रिडक्शन तो वो सामने वाले का कराता है ऑक्सीडेशन, इसलिए वो क्या हो जाता है, Oxidizing agent, oxidizing agent. Clear, यहां तक आ गया समझ, बहुत अच्छी बात है। चलो अब एक और एग्जांपल से समझते हैं, इसका ही समझ लेते हैं, ठीक है। दूसरा समझे क्या, दूसरा समझे, चलो देखो नाइट्रोजन की बात करो, नाइट्रोजन मिनिमम की बात करो, मैक्सिमम मैंने समझा दिया, ठीक है। मैक्सिमम वाला हमेशा क्या होगा, Oxidizing agent. अभी पूरा मैं आपको एक जरा पूरा किसी एक चीज से कंपेयर कर दूंगा, ठीक है। पिछले वाले क्वेश्चन से अपन कंपेयर कर लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। ध्यान से अभी यहां पे ध्यान दो बस, ठीक है। नाइट्रोजन की बात कर रहा हूं, नाइट्रोजन का मिनिमम पकड़ लो, मिनिमम मतलब कि माइनस थ्री। क्या ये मिनिमम से और लोएस्ट जा सकता है? ऐसे जा सकता है? नहीं जा सकता, नेगेटिव नहीं जा सकता, मतलब ये क्या नहीं हो सकता, ध्यान से सुनो, नाइट्रोजन माइनस फोर नहीं जा सकता भैया, नाइट्रोजन माइनस फाइव नहीं जा सकता, और मतलब कि ये नेगेटिव चार्ज इसका बढ़ नहीं पा रहा है, इसका मतलब इसका क्या नहीं हो पा रहा है, reduction is not possible. Clear, reduction is not possible, ठीक है। चलो आवाज आगे आओ, मतलब सर पॉसिबल क्या है फिर? पॉसिबल है, अलग पेन से करते हैं ना, क्या नहीं, ठीक है। पॉसिबल क्या है सर, इसका नंबर कम हो सकता है, मतलब एन माइनस टू हो सकता है, एन माइनस वन हो सकता है, है कि नहीं, है कि नहीं, ये हो सकता है ना, ठीक है। तो यहां पर इसका मतलब क्या हो रहा है कि माइनस थ्री से तीन इलेक्ट्रॉन ज्यादा थे, इसने दो इलेक्ट्रॉन दे दिए वापस, तो माइनस वन बचे, मतलब अब इसके पास सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन बचा हुआ है। इसका मतलब इसका क्या हो गया, ऑक्सीडेशन।
और क्योंकि इसका ऑक्सीडेशन हो गया तो ये सामने वाले को कराएगा रिड्यूस, इसलिए ये बहुत अच्छा Reducing Agent हो जाएगा, Reducing Agent. चलिए अब यहां पर हमको समझ में क्या-क्या चीज आई। अब देखो समझ में क्या-क्या है, इतना समझ में आ गया ना। समझ में हमें ये आया सर, जो भी एक एलिमेंट अपने मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट पे होगा या फिर जो भी एक एलिमेंट वो अपने मैक्सिमम ऑक्सीडेशन नंबर पे होगा, उसका हमेशा क्या होगा, उसको मैं हमेशा क्या बोलूंगा, Oxidizing Agent, और उसका हमेशा होगा क्या सर, रिडक्शन। क्लियर? ठीक है, अब इसकी बात करो। नाइट्रोजन कोई एक एलिमेंट था, कोई भी एक एलिमेंट अगर अपने लोएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में होगा या फिर कोई भी एक एलिमेंट अपने लोएस्ट ऑक्सीडेशन नंबर पे होगा, उसका हमेशा क्या होगा, ऑक्सीडेशन, और उसको हमेशा मैं क्या बोलूंगा, Reducing Agent. क्लियर है सर? बीच में भी तो हो सकता है। अरे बहुत अच्छे क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन। चलो सबसे पहले मैं रिड्यूस, मैं आपको बीच वाला अभी बताऊंगा। अब अपन चलते हैं उस क्वेश्चन पे और समझते हैं कि क्या-क्या हुआ होगा, समझते हैं। आ जाओ आगे। कहां था भाई वो, ये था K two C R two O seven, K two C R two O seven, K two C R two O seven. वैसे तो इसका ऑक्सीडेशन नंबर ना बहुत लंबा जाएगा निकालने के लिए, लेकिन फिर भी अपन निकाल लेते हैं, क्या ही दिक्कत है। ठीक है, two x, two x minus fourteen और ये कितना है two is equal to zero. बाबा जीरो क्यों, कंपाउंडर के ऊपर कोई चार्ज नहीं। Two x is equal to fourteen minus two मतलब 12, और एक्स का वैल्यू हो जाएगी फिर 6, तो ये क्या है 6। क्या निकाला, सी आर निकाला, सी आर निकाला। ठीक है, सी आर का मैक्सिमम क्या हो सकता था, बताया था मैंने आपको अभी, मैक्सिमम सी आर का ही प्लस सिक्स था। कितना था, प्लस सिक्स था। किसका, सी आर का। तो इसके ऊपर तो वो जा ही नहीं सकता, इसके ऊपर वो जा ही नहीं सकता, तो ये क्या होगा, बहुत ही अच्छा Oxidizing Agent, Oxidizing Agent. अब इसको याद कैसे रखोगे, देखो मैटर क्या है, ऑक्सीडाइजिंग का, ऑक्सीडेशन नंबर का, ऑक्सीडेशन नंबर में क्या ले छुपा हुआ है, ऑक्सीडाइजिंग। ठीक है, तो जो ज्यादा बड़ा वो ऑक्सीडाइजिंग, ऐसे समझ लेना, क्योंकि पढ़ ही वही रहे हो। ठीक है, तो उसको तवज्जो देनी पड़ेगी, समझ गए। चलो अब अपन का इसको तो समझ में आ गया सर। ठीक है, दूसरा एच सी एल, H C L O four, O four, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा माइनस एट, ये कितना है एक्स, और ये कितना होगा एच का, एच का होगा plus one is equal to compound के ऊपर कोई चार्ज ही नहीं है, ठीक है। तो सी एक्स की वैल्यू कितनी आएगी प्लस सेवन, ठीक है, और प्लस सेवन क्या है, क्लोरीन का अपन ने पिछले में एलिमेंट में लिया नहीं था इसलिए अपन उसको भी लिख लेते हैं, ठीक है। क्लोरीन बताओ, क्लोरीन और एक और फ्लोरीन, चलो फंस सकते हो ना इसलिए फ्लोरीन। क्लोरीन का हाईएस्ट ऑक्सीडेशन नंबर कितना होगा सर, प्लस सेवन होगा, प्लस सेवन होगा, और लोएस्ट कितना होगा सर, माइनस वन होगा, एक ही की जरूरत होती है। फ्लोरीन का याद रखना भैया, फ्लोरीन का याद रखना, इसका हाईएस्ट भी माइनस वन है, लोएस्ट भी माइनस वन है, क्यों, ये तो देगा ही नहीं ना, ठीक है, तो इसको ना जोड़ें, ठीक है, हाईएस्ट लोएस्ट की बात ही नहीं है, जोड़े ना जोड़े वो मत जोड़ो, इसको मत गिनो, ठीक है। तो हाईएस्ट कितना है इसका प्लस सेवन, ठीक है, और लोएस्ट कितना है माइनस वन। तो चलो अपन चलते हैं वापस से, वापस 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 यहाँ पे आ गए हैं, ठीक है। इसका कितना आ रहा है प्लस सेवन आ रहा है, क्योंकि ये हाईएस्ट है तो Oxidizing agent हो गया। क्लियर, समझ में आ गया, यहां तक सभी को क्लियर है ना। अब बात करते हैं किसकी, एच एन ओ टू की। एच एन ओ टू, आ जाओ वापस इधर आओ, एच एन ओ टू, ठीक है, इसको इधर लिख लेते हैं क्योंकि यहां मैं आपको कुछ बता दूंगा, है ना, इधर आ जाओ। देखो H N O two, H N O two में किसका निकालो, इसका नाइट्रोजन, नाइट्रोजन का निकालना है तो नाइट्रोजन को सिर्फ नाइट्रोजन रख रहा हूं, माइनस फोर और ये plus one is equal to zero. Nitrogen कितना आ गया भैया, माइनस थ्री, ये हो जाएगा plus three, sorry plus three आ गया, प्लस थ्री आ रहा है, प्लस थ्री आ रहा है, minus four plus one five आ रहा है, सॉरी सॉरी नाइट्रोजन आ रहा है आपका प्लस फाइव, ये क्या करा मैंने इधर का इधर ही जोड़ दिया, ठीक है सॉरी, ऐसे आ रहा है, क्लियर है, वाह जी वाह, सही तो था, आ जाओ, ठीक है। इसका आ रहा है प्लस थ्री, प्लस थ्री आ रहा है, मतलब कि देखो अब एलिमेंट की बात करते हैं अपन, ये वाला एलिमेंट प्लस थ्री आ रहा है किसका, नाइट्रोजन का, ये देखो प्लस थ्री, मतलब कि ये प्लस फाइव और माइनस थ्री के बीच में है। कैसे नहीं समझे, चलो आ गया। देखो ये क्या है आपका प्लस फाइव, प्लस फाइव और माइनस थ्री के बीच में है। कैसे बीच में पता है ना, नंबर लाइन तो याद होगी, plus five plus four plus three plus two plus one zero minus one minus two minus three. तो भैया ये इसके और इसके बीच में क्या प्रेजेंट है, ये प्रेजेंट है।
तो बीच वाला तो पता ही नहीं था, इसीलिए जो बीच वाले होते हैं वो दोनों होते हैं, Reducing Agent भी होता है और Oxidizing Agent भी होता है। इसीलिए जो एच एन ओ टू है, दो ये बोथ है, Reducing Agent and Oxidizing Agent, simple. ठीक है, तो अब देखो मैं बता देता हूं आपको, शॉर्टकट में लिख लेना बहुत अच्छे तरीके से। कैसे? एलिमेंट, एलिफेंट नहीं एलिमेंट, ये वाला एलिफेंट नहीं, ठीक है। चलो आ जाओ, समझते हैं, आ जाओ। हाईएस्ट, हाईएस्ट ऑक्सीडेशन नंबर वाला हमेशा क्या होगा? एक अच्छा Oxidizing Agent होगा। ऑर्गेनिक आने वाली है, इसलिए कुछ चीजों को याद रखो, जैसे कि H two S O four is a good oxidizing agent, बहुत अच्छे। H N O three is a good oxidizing agent, K M N O four is बहुत अच्छा Oxidizing Agent, K two C R two O seven ये लिखा हुआ है, ये भी बहुत अच्छा है, इसका नाम भी शुमार है। आ जाओ आगे, अब आगे लिखते हैं दूसरा element with lowest oxidizing number या फिर ऑक्सीडेशन नंबर, समझ जाओ यार। चलो देखिए, तो इसका क्या होगा, हमेशा ये क्या होंगे, Reducing Agent होंगे। जैसे कि एग्जाम्पल में बात करते हैं, जैसे क्या हो गया N H three, P H three, ये सारे के सारे ये बहुत अच्छे क्या होते हैं, Reducing Agent. देख लो यहाँ पे क्या आएगा, माइनस थ्री आएगा इसका, दिख रहा है देखो, हाइड्रोजन का तो वन ही होता है ना, इसका भी माइनस थ्री आएगा। माइनस थ्री मतलब कि वो लोएस्ट ऑक्सीडेशन नंबर में प्रेजेंट है। एच सी एल की बात कर लो, एच सी एल में क्या होगा, माइनस, हाँ देखो एच सी एल भी तो होगा, देखो आ जाओ, H C L, C L की क्या होगी, माइनस वन आएगी ना, सही है ना, ठीक है। H C L is good reducing agent. अब बात करते हैं बीच वालों की, ध्यान से सुन लो। बीच वाले, ये कलर दिखेगा क्या? ये कलर नहीं दिखेगा मेरे ख्याल से, तो मैं कौन सा कलर चूज करूं, अलग सा कर लेते हैं, थोड़ा सा इसका लाइट है ना। ये हो जाएगा आपका विद इन द रेंज, ठीक है, तो रेंज के अंदर, मतलब मैं ऐसे लिख सकता हूं इसको कि element with, with in the range of lowest oxidation number and highest oxidation number. ये क्या होते हैं, ये किसी के नहीं होते हैं, ये दोनों होते हैं, ये होते हैं बोथ Reducing Agent and oxidizing agent, दोनों होते हैं ये, ठीक है। जैसे कि अपन ने अभी एग्जांपल देखा है वो एच एन ओ टू वाला, एच एन ओ टू, ये सारे के सारे एग्जाम्पल जो है वो आपके ऐसे प्रेजेंट है। क्लियर? ठीक है, समझ में आ गया ना? एक बार इसको भी चेक कर लेना, ठीक है। ये प्लस वन है, ये माइनस एट है, उस साइड जाएगा plus eight minus one seven, सही है वो, चलो ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया कि एलिमेंट का कैसे निकालना है, ठीक है। ये आपको ऐसे एग्जाम्पल समझना है, और अगर एक क्वेश्चन दिए, दी, दी, दे दी गई है तो इससे ज़्यादा अच्छी बात तो कुछ और हो ही नहीं सकती, वो तो आपको दिखता ही है। क्लियर है? चलो अब कुछ और चीज़ें भी हैं जिसको हमको पढ़ना है आगे, ठीक है। Redox Reaction में क्या-क्या होता है, Acid और बेस में आपका एक आता है एन फैक्टर, जिसके बारे में अपन बात करने वाले हैं। इतना लिखो फिर आगे चलते हैं। चलो अब बात करते हैं Equivalent Weight की, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। जगह जब भी आप नॉर्मेलिटी पढ़ोगे तो उसके डेफिनेशन में फॉर्मूले में ही आ जाता है, ठीक है। तो इसको आपको अच्छे से समझना पड़ेगा, समझाऊंगा मैं। चलो आ जाओ। The equivalent weight of an element is the mass which combine with or displaces 1.8 gram of hydrogen, 8 gram of oxygen या फिर 35.5 gram of chlorine। ऐसा नहीं है कि इन सबको डिस्प्लेस करे और जो उसका मास है वही Equivalent Weight होता है, ऐसा नहीं है। किसी एक को डिस्प्लेस करने पर जो उसका मास आ रहा है एलिमेंट का, वही क्या होता है, Equivalent Weight होता है। मैं आपको एग्जाम्पल से बताता हूँ। चलो पहले अपन नॉर्मली कुछ भी अल्फाबेट समझ लेते हैं, ए बी सी डी जो भी है, ठीक है। तो ए, ये ग्रीन कलर कहाँ से आ गया, ये दिखेगा ही नहीं। <laughs> ये देखो, आ जाओ, देखो ए जो है वो क्या है, मान लो उसने ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करी और बना लिया इसने ए टू ए ओ बना लिया, ठीक है। यहाँ पर ये टू ए है, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, इसका निकालना है Equivalent Weight, इसका मुझे निकालना है Equivalent Weight. कैसे निकालूंगा मैं, ध्यान से सुनो। तो मुझे जो ऑक्सीजन है अभी मुझे दिख रहा है ये 16 ग्राम ऑक्सीजन है, क्यों, ओ टू जो है ओ और ओ कंबाइन होगा, मतलब 16 और 16 बत्ती-, 32 ग्राम होगा, ठीक है। यहाँ पर अभी क्या है 16 ग्राम, ठीक है। मुझे हमेशा मतलब अकॉर्डिंग टू दिस डेफिनेशन यहाँ पे तो 32 है, लेकिन मुझे हमेशा किससे रिएक्शन करानी है, 8 ग्राम ऑफ ऑक्सीजन से ही निकालना है, ठीक है। तो कैसे निकालते हैं अब मैं आपको एक्चुअल एग्जाम्पल से समझाता हूं, ठीक है। यहां पर मान के अपन अभी चल रहे हैं कि एक एक आपका बहुत मन पसंदीदा एलिमेंट है जिसका नाम होता है एम जी, याद होगी टेंथ के स्टार्टिंग में ही यही थी, ठीक है। जिसने मिलके बना दिया टू एम जी ओ बना दिया। सर बैलेंस नहीं है, हाँ भाई नहीं है, लो टू बाई टू एम जी हो गया, ठीक है, क्लियर। अब देखो यहां पर एक्चुअल आपको क्या दिख रहा है, पहले चैप्टर से अब मैंने आपको सिखाया हुआ है, जो कि एनटी ने कहीं शायद, शायद रिड्यूस कर दिया, ठीक है। तो ये क्या है, two into twelve gram of magnesium.
रिएक्ट कर रहा है 16 ग्राम ऑफ ऑक्सीजन के साथ। 16 नहीं है सर, 32 है। बिल्कुल अच्छा बात है, अगर आपने पकड़ लिया तो, क्योंकि दो एटम है ना, ठीक है, तो एक एटम का 16 होता है, दो एटम के 32 हो जाएँगे, ठीक है। तो मुझे ये दिख रहा है, अब मैं वर्ड में लिख रहा हूँ कि 24 gram of magnesium is reacting with 32 gram of oxygen, लेकिन फॉर Equivalent Weight, ठीक है, तो मैं लिखूँगा यहाँ पे फॉर Equivalent Weight. क्या होता है कि यहाँ पर हमें यह बताना है कि कितना ग्राम Mg रिएक्ट करेगा 8 ग्राम ऑफ ऑक्सीजन से, अकॉर्डिंग टू डेफिनेशन, ठीक है। चलो निकालते हैं, x की वैल्यू निकालो। x जो है अल्टा पल्टी करना है, कुछ नहीं करना, 24 इंटू 8 डिवाइड बाय 32, यही आएगा, ठीक है, बहुत इजी है। 8 4 4 6 ऐसा आ रहा है ना, तो x is equal to 6 ऐसा कुछ आ रहा है, ऐसी कुछ आएगा, ठीक है, सही है ना, ऐसा आएगा। तो जो आपका Equivalent Weight ऑफ Mg आ रहा है वो कितना आएगा, 6 आएगा, ऐसे आएगा, ठीक है। चलो अब आप मुझे बताओगे कि ये सही है या नहीं है, ये सही है या नहीं है, या फिर बताओ मैंने कहाँ गलत करा होगा, बताओ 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 बताओ। Mg एटॉमिक नंबर 12 होता है, एटॉमिक वेट कितना होता है, 24 होता है, ठीक है, बढ़िया, आ जाओ, देखो ये 24 है ना, 24, तो यहाँ पर ये कितना हो जाएगा, 48, ठीक है, और ये जब जाएगा 14 तो कितना आएगा, 12, बहुत अच्छे, ठीक है, 12 आएगा। तो Equivalent Weight ऑफ मैग्नीशियम कितना हो गया, 12 हो गया। समझ में तो आ गया कैसे करना है। कुछ और एग्जाम्पल समझ लेता है, ये ऑक्सीजन का हो गया, दूसरा एक एग्जाम्पल देख लो कैल्शियम का। कैल्शियम रिएक्ट कर रहा है Cl2 के साथ, तो क्या बनाएगा, CaCl2 बनाएगा, ठीक है। मुझे निकालना है इसका क्या Equivalent Weight कैल्शियम का। अब फिर से पहले चैप्टर के हिसाब से देखो, यहाँ पर मुझे ये दिख रहा है एटॉमिक नंबर 20, इसका एटॉमिक वेट 40, तो 40 gram of calcium is reacting with, यहाँ पे बताओ कितना है, 71 ग्राम ऑफ, 71 ग्राम ऑफ क्लोरीन, ऐसा ही है, ठीक है। 35.5 प्लस 35.5, पैंतीस पैंतीस सत्तर point five point five one seventy one, clear है। चलो अब फॉर Equivalent Weight मुझे ये बोला गया है कि क्लोरीन जो है वो सिर्फ 35.5 ग्राम ऑफ क्लोरीन जो है वो रिएक्ट कर सकता है, तो ये बताओ कितना कैल्शियम होगा। तो x की वैल्यू निकालेंगे, x इज इक्वल टू कितना जाएगा, देखो 40 इंटू 35.5 डिवाइड बाय 71, ये डायरेक्ट जा रहा है 2 टाइम्स, ये जाएगा 40, तो Equivalent Weight ऑफ कैल्शियम इज 20।
ठीक है, क्लियर है, समझ में आ गया। कुछ और एग्जाम्पल अपन ने दोनों के देख लिए, ये क्लोरीन का हो गया, पिछला अपन ने किसका देखा था, ऑक्सीजन का। अब एक और दिखाता हूं, ध्यान सुनो, बहुत फेमस रिएक्शन, कौन सी रिएक्शन है सर? सर एच टू की रिएक्शन बता दो। देखो तो N two plus three H two क्या बनाएगा, टू एन एच थ्री, यही बनेगा, यही बनेगा। क्या दिख रहा है यहां बताओ? एटॉमिक वेट ऑफ नाइट्रोजन सात, डबल कर दो चौदह, ठीक है। तो मुझे यहां पर दिख रहा है twenty eight gram of N two is reacting with तीन, और हाइड्रोजन का कितना होगा, दो होगा ना, ठीक है, हाइड्रोजन का होगा दो, तो six gram of H two, यही हो रहा है, सिक्स ग्राम ऑफ एच टू। लेकिन एच टू Equivalent Weight निकालने के लिए कितने से करना चाहिए, एक ग्राम, तो यहां पे कर दो वन ग्राम ऑफ एच टू से कितना ग्राम ऑफ एक्स बनेगा, मतलब एन टू का रिएक्ट करेगा तो एक्स की वैल्यू निकालो, एक्स इज इक्वल टू अल्टा पल्टी ट्वेंटी एट डिवाइड बाय सिक्स, ठीक है, तो ये आपका क्या आएगा, यही आएगा आपका Equivalent Weight, ठीक है। अगर मैं आपसे एक तरीके से ये बोलूं कि यहां पर हो क्या रहा है, देखो बहुत इजी तरीका, ये तो हो गई कहानी, अब ये तो आप हमेशा करने बैठ जाओगे नहीं, हो सकता है यहाँ पे कोई बड़ा एलिमेंट आ जाए तो यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन में ही फंस जाओगे, है कि नहीं। अब ये करने तो बैठोगे नहीं, तो सर Equivalent Weight कैसे निकालें, बहुत इजी तरीका बता रहा हूं। अगर मैं इसको अलग एंगल से देखूं, अब ध्यान से देखना, ठीक है, बहुत मजेदार है यार, बहुत इजी है, घबराने वाली बात ही नहीं है, ठीक है, टेंशन इस चैप्टर में तो मत ही लो। कैल्शियम की बात करो, कैल्शियम का वैलेंसी बताओ कितनी होती है, वैलेंसी प्लस टू होती है, ठीक है, यहां पर इसकी वैलेंसी होती है प्लस टू, ठीक है। एक काम करो, Equivalent Weight निकालने के लिए, ई डब्ल्यू निकालने के लिए एक काम करना ध्यान से, मॉलिक्यूल हो तो मॉलिक्यूलर मास लिखना, मोलर मास, एटम हो तो एटॉमिक मास लिखना, ठीक है। तो यहां पे क्या हो जाएगा, atomic mass divide by valency, निकाल के देखो आता है कि नहीं। तो Equivalent Weight देखो कितना आएगा, W is equal to atomic mass कितना होगा उसका, चालीस होगा, वैलेंसी कितनी है सर, प्लस टू, सिर्फ प्लस प्लस मत लिखना, माइनस मत लिखना, ठीक है, अपने मर्जी से। यहाँ पे सिर्फ लिखोगे टू न्यूमेरिकल वैल्यू। तो ये कितना आ रही है सर, ट्वेंटी आ रही है। तो देखो ये और ये सेम ही है सर, नहीं सिर्फ कैल्शियम के लिए काम करता होगा, सबके लिए काम नहीं करेगा। अरे आधा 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 देखो इसकी बात कर लो, N2 की, N2 का कितना होगा मास, एटॉमिक मास 28, ठीक है, लेकिन इसमें आपको आयन से चलना पड़ेगा, ठीक है, वो मैं आपको आगे सिखाऊँगा, ठीक है, तो इसलिए यहाँ पे आप अभी फंस फंस मत फंसो। मैग्नीशियम की बात करते हैं, ठीक है, इसका मैं आपको आगे सिखाऊँगा। मैग्नीशियम की बात करते हैं, एटॉमिक Weight कितना होता है इसका, 24, ठीक है, तो 24 सेम ग्रुप में ही है लगभग लगभग, प्लस टू, ठीक है, डिवाइड बाय टू कितना आ गया, 12 आ गया। इस पे भरोसा नहीं तो आपका फेवरेट NaOH, Na की बात कर लो, NaOH, NaCl, ठीक है, देखो Na, Na का Equivalent Weight निकालना जरा, कितना आएगा बताओ। Na का Equivalent Weight अगर मैं निकालूँगा तो इसका नंबर कितना होता है भाई, इसका नंबर कितना होता है, 23, 24, 25, बताओ, 11, 22, ठीक है, बिल्कुल सही, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं निकालूँगा 222 डिवाइड बाय 1 तो यही हो जाएगा इसका सही, सेम टू सेम हो जाएगा Equivalent Weight. क्लियर, समझ में आ गया? तो आपको ऐसे निकालना है, ऐसे ही आपको सब चीजें निकालना है, ठीक है। तो इक्विवेलेंट मास अगर वेट आपको निकालना हो तो इस तरीके से निकालोगे। क्लियर हो गया, समझ में आ गया। अब वैसे NaOH बहुत ज्यादा फेमस है तो उसका और देख लो, बहुत जगह लगेगा आपको। NaOH का Equivalent Weight ज्यादातर देखा जाता है, ठीक है। तो देखो यहां पर क्या करोगे, अब ये मॉलिक्यूलर है, ठीक है, मॉलिक्यूल है ये, तो यहां पर इसका टोटल मॉलिक्यूलर मास कितना होगा, 40 होगा, ठीक है, इसका 40 ही होता है वैसे तो, निकाल लेना एक बार, ठीक है, क्लियर हो जाएगा। अब यहां पर आप चार्ज देखोगे कि Na प्लस में होता है, OH माइनस में होता है, डिवाइड बाय 1 कर दो, प्लस हो या माइनस हो एक का ले लेना, डिवाइड बाय 1 तो जाएगा 40, यही आएगा आपका। क्लियर है? तो इस तरीके से आपको निकालना क्या है, आपको निकालना है Equivalent Weight. क्लियर हो गया, समझ में आ गया। अब इसको वैलेंसी भी बोला जाता है और इसको यहाँ पे एन फैक्टर भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एन फैक्टर, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको एक बार फॉर्मूला को हाईलाइट कर देता हूं। ये रहा आपका फॉर्मूला कि ई डब्ल्यू मतलब equivalent weight is equal to atom है तो एटॉमिक मास, मॉलिक्यूल है तो मॉलिक्यूलर मास, ठीक है, divide by N factor. Valency की जगह उसको एन फैक्टर बोलोगे तो और अच्छा लगेगा। लेकिन एन फैक्टर जो है वो वेरी करता है, ठीक है, एसिड्स के साथ और बेसिस के साथ। तो एसिड के साथ कैसे वेरी करता है वो अपन सीखते हैं, जब तक इतना लिखो। और पहली बात तो ये जो है आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, वहां पे कहाँ करने बैठोगे, ये इंपॉर्टेंट है। इतना सिर्फ फॉर्मूला लिखो, फिर अपन आगे चलते कि एन फैक्टर कैसे निकलता है। और देखो अब एसिड की बात करते हैं, इनमें एन फैक्टर थोड़ा वेरी करता है, जैसे मैंने आपको अभी बताया, ठीक है। तो कैसे एन फैक्टर होता क्या है एसिड के लिए, सबसे पहले सबसे बड़ा क्वेश्चन तो यही है, ठीक है। तो एन फैक्टर जो है, ओहो हाईलाइटर ध्यान से देखना, ठीक है, सॉरी, ठीक है। एन फैक्टर की अगर मैं बात कर रहा हूं, एन फैक्टर, ये फॉर एसिड्स ये होता है, आपको ये दिख रहा है, इससे आपको एक बार में ही समझ में आ गया होगा कि यहां पर क्या हो रहा है। देखो यहां पर अगर आपका सॉल्यूशन में से जितने H प्लस निकलेंगे, लिबरेट आउट होंगे, रिलीज होंगे, वही होगा आपका, जितने निकले वही होगा आपका एन फैक्टर। जैसे एग्जांपल बताओ सर, HCl की बात करें क्या, HCl, HCl में से कितना H निकलेगा, एक H निकलेगा और एक Cl माइनस निकलेगा, तो Cl माइनस को छोड़ दो, जितना H निकल रहा है वही आपका एन फैक्टर होगा। तो फॉर HCl, ठीक है, तो N factor for acids, for acid, ठीक है, एन फैक्टर जो है यहां पर इक्वल का साइन लगा लो तो जो आपको यहां पर होगा वही डेफिनेशन हो जाएगी, ठीक है। एन फैक्टर इक्वल होंगे जितने क्या हो रहे हैं H प्लस आयन क्या हो रहे हैं, लिबरेट आउट, लिबरेट आउट हो रहे हैं, वही होगा। या फिर लिबरेट आउट की जगह पे आप H प्लस रिलीज लिख लें तो वो भी सही हो जाएगा। अब इसमें कुछ एक्सेप्शंस भी हैं, एक्सेप्शंस नहीं है वैसे तो, वो लॉजिक है, ध्यान से समझना, ठीक है। जैसे कि मैं बात करूं अगर H टू एस ओ फोर की, ठीक है, HCl का भी देखा, H टू एस ओ फोर का, H टू एस ओ फोर क्या कर सकता है, अगर ये चाहे तो ये क्या करेगा भाई, एक H प्लस निकाले और H S O फोर माइनस अपने पास रख ले, ठीक है। तो इस केस में, इस केस में इसका जो एन फैक्टर होगा वो क्या होगा, वन होगा। क्यों? क्योंकि एक ही H प्लस निकाल रहा है, जितना H प्लस उतना एन एफ, मतलब आपका एन फैक्टर। अब अगर मैं बात करूं एक और केस की, इसमें क्या हो रहा है कि एच टू एस ओ फोर ने कहा एक नहीं दोनों के दोनों निकाल लो, ठीक है। तो इसने क्या करा, दोनों के दोनों निकाल लिए, मतलब टू एच प्लस निकल गए plus S O four two minus one गया, मतलब कि इसका एन फैक्टर फिर क्या होगा सर, टू होगा। बहुत अच्छी बात है, ठीक है, टू होगा। अब ये तो एच टू एस ओ फोर की बात थी। अब अगर उसने क्वेश्चन ये पूछ लिया कि बताओ maximum N factor of H two S O four क्या होगा, तो आप दो लिख के आओगे। या फिर उसने ये पूछ लिया कि एन फैक्टर मैक्सिमम है, अब इसका Equivalent Weight बताओ कितना होगा, तो Equivalent Weight कैसे निकालोगे, आ जाओ। Equivalent weight for first condition क्या हो जाएगा, देखो equivalent weight is equal to molar mass, molar है ना, यहां पे एटम में नहीं आएगा, क्यों, मॉलिक्यूल है। मोलर मास कितना होता है इसका, 98 होता है वैसे तो नॉर्मली, तो 98 डिवाइड बाय Equivalent Weight का फॉर्मूला क्या है, E W is equal to या फिर E Q is equal to molar mass divide by valency. Valency की जगह पे अपन क्या बोलते हैं, एन फैक्टर। एन फैक्टर कितना आया, वन आया, तो यहाँ पे जो Equivalent Weight आएगा वो कितना हो जाएगा, 98 ओनली।
फॉर सेकंड कंडीशन जहां पर उसने दो H प्लस लिबरेट आउट करे हैं, तो यहां पर क्या हो जाएगा, ई डब्ल्यू या फिर ई क्यू, जैसा लिखना, ठीक है। मैं कभी कभी ई क्यू लिखता हूं, कभी कभी ई डब्ल्यू लिखाता हूं, मैं बोल दूंगा वैसे तो। E W is equal to valence, आपका मॉलिक्यूलर मास कितना है 98, एन फैक्टर कितना आया हुआ है 2, मतलब ये हो गया 49। तो सेकंड कंडीशन के लिए जो Equivalent Weight आएगा वो 49 आएगा, जब जहां पर आपका एन फैक्टर मैक्सिमम हो, याद रखना मैक्सिमम बोले तब आप 49 लिखना, या फिर जब आपको कोई रिएक्शन दे तब लिखना, ऐसे मन से मत लिख के आना। क्लियर हो गया। अब एक अच्छा सा एग्जाम्पल की बात सुनो, H three P O three, H three P O three. अब ध्यान से देखना, ये क्या करेगा, ये भी सर एक H प्लस देगा, H plus plus H two P O three बना लेगा, मान लिया, ठीक है। तो इसका एक एन फैक्टर हो जाएगा 1। अब दूसरा में क्या होगा, दो H प्लस देगा प्लस एच पी ओ थ्री बना लेगा। जैसे जैसे एक चीज निकलते जा रहा है तो माइनस भी लगाते जाना भाई, है ना, ऐसा नहीं कि नहीं लगाओ। ये हो जाएगा आपका 2 माइनस, ठीक। अब सर मैक्सिमम अगर इसने हमसे पूछ लिया तो हम क्या करेंगे ना, यहां से तीन H प्लस निकाल देंगे और PO4 को हम H से खाली करके H three P O three minus कर, टू माइनस थ्री माइनस कर देंगे ऐसे। तो मैं बोलूंगा बहुत ही अच्छे, बहुत अच्छी बात करके आए हो, क्योंकि मैंने आपसे एक बात अभी छुपा के रखी थी और आपने जल्दबाजी कर दिया, वीडियो छोड़ के चले गए, ठीक है। ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना, ठीक है, बहुत मजेदार है। यहां पर जो एसिड है ना, यहां पर जो खेल हो रहा है वो हो रहा है सिर्फ और सिर्फ स्ट्रक्चर का। किसका? स्ट्रक्चर का। SO4 का स्ट्रक्चर बताओ, H two S O four का S, ठीक है, यहां पर O होगा, ये O होगा, ये H से जुड़ा होगा, ऐसे ही होता है ना। एक और होगा, O होगा, ये H से जुड़ा होगा, ठीक है, ऐसे ही कुछ तो होता है। डबल बॉन्ड ऑक्सीजन इधर होगा, ये हो गया H two S O three और डबल बॉन्ड ऑक्सीजन इधर होगा, ऐसे ही कुछ होता है ना, ठीक है। अब ध्यान से सुनो, इसकी बात करते हैं, आपको मैं डिफरेंस बताने की कोशिश कर रहा हूं। इसकी बात करो, ये जो P दिख रहा है आपको यहां पर, ये क्या है, ये OH है, ये भी OH से जुड़ा होगा, ठीक है। यहां पर अब ये जो H है ये ऐसा जुड़ा होगा तो कितने होगा, 1 2 3, और ये डबल बॉन्ड हो, H three P O, H three P O three, ऐसा देखिए पी ओ थ्री, तो ये हो गया आपका स्ट्रक्चर। अब ध्यान से सुनना, ठीक है, जगह है ना अपने पास, हाँ बहुत है, बहुत पर्याप्त है। अब ध्यान सुनो, यहां पर ये वाले जो हाइड्रोजन है ये दोनों के दोनों इसलिए निकल पाए क्योंकि यहां पर ये जुड़े किससे थे, ऑक्सीजन से, तो एक ये निकल गया। दूसरा हाइड्रोजन भी इसलिए निकल पाया क्योंकि ये जुड़ा किससे था, ऑक्सीजन से, ठीक है। तो यहां पर लिख लेना hydrogen, hydrogen attached with C का ऊपर बार मतलब कि विथ है, ठीक है, विथ ऑक्सीजन, इसीलिए ये निकल गया। इधर आओ, देखो ये वाला हाइड्रोजन इसलिए निकल पाया क्योंकि ये तेज कनेक्टेड या फिर अटैच्ड विथ ऑक्सीजन। ये भी सेम, ये वाला क्यों नहीं निकल पाया? क्योंकि ये भैया फॉस्फोरस से जुड़ा है, और जो अगर डायरेक्ट एलिमेंट से जुड़ा हुआ ना, जैसे फॉस्फोरस से जुड़ा है, ठीक है, तो ये वाला हाइड्रोजन नहीं निकल पाएगा, ऑक्सीजन वाला हाइड्रोजन निकलेगा, इसलिए यहाँ पर क्या हुआ, ये तीन वाला नहीं पॉसिबल होता, ठीक है। तो कभी भी एच थ्री पी ओ थ्री का तीन नहीं निकलते, तीन नहीं निकलते, दो निकलते, ठीक है। तो दिस इज नॉट पॉसिबल, क्या लिखेंगे, this is not possible, not possible. और पॉसिबल अगर आपने कर दिया तो बहुत अच्छा कारनामा कर दिया भाई, ये गलत हो जाएगा, ठीक है। तो एन एफ वन इसमें है, N F is equal to two है, तो Equivalent Weight क्या हो जाएगा वहां पे उसका molar mass divide by one, molar mass divide by two, molar mass divide by three, गलत, ठीक है। तो ये वाला पॉसिबल नहीं है, तो ऐसे ही लगा लेना, ऐसे लिखना, ठीक है, ऐसे नोट में लिखना, वरना भूल जाते हो। क्लियर, यहां पे समझ में आ गया। तो ये केस कौन सा था, Acid का। अब एक और केस होता है, एक और केस होता है जिसमें आप एक एग्जाम्पल लेते हो एच बी ओ थ्री का। कौन सा, देखो मैं आपको उसका स्ट्रक्चर से बताता हूं सबसे पहले, ध्यान से देखना। B O H, B O H, O और एच, ध्यान से देखना, ठीक है, बहुत अच्छा। तो यहां मैं इसको थोड़ा सा सेपरेट कर देता हूं ये लगा के, ठीक है, ऐसे ऐसे ऐसे, ठीक है, क्लियर है। तो ये एक स्ट्रक्चर है। अब मैं ये स्ट्रक्चर है किस चीज का सर, तो ये स्ट्रक्चर है आपका किसका, एच थ्री एक दो तीन, बी एक है, ओ तीन है, तो ओ थ्री ये, ठीक है। अब मैं आपसे पूछ रहा हूं कि इसके एन फैक्टर मैक्सिमम कितने होंगे, तो आप मुझसे बोलो, क्या बोलो कि एच थ्री बी ओ थ्री का, एच थ्री बी ओ थ्री में जो मैक्सिमम एन फैक्टर होगा वो कितना होगा, वो होगा तीन। और जितने लोगों ने ये आंसर दिया है बहुत अच्छी बात है, आपका आंसर एकदम गलत है, <laughs> एकदम गलत है, ठीक है, क्योंकि इसमें एक रीजन बैठता है। आप ध्यान से सुनना। चलो मैंने क्या करा, ध्यान से सुनना, मैंने क्या करा कि एच थ्री बी ओ थ्री को मैंने डाल दिया पानी के अंदर, ठीक है। पानी में क्या होगा सर, एक होगा एच प्लस और एक होगा OH माइनस। बिल्कुल सही चीज, कोई गलत नहीं। अब ध्यान से सुनो, प्लस का मतलब क्या है कि भैया इलेक्ट्रॉन नहीं है, माइनस का मतलब कि एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है, मतलब पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है। बहुत सही। अब यहां पर ध्यान से देखना, क्योंकि ये जो बी है आपका, इसके पास होते हैं वैकेंट ऑर्बिटल। क्यों होते हैं सर? क्योंकि यहां पर इसकी वैलेंस इलेक्ट्रॉन बताओ, देखो बी का तो एक दो तीन चार पांच छह, ऑक्टेट कंप्लीट नहीं हो रहा है, छह इलेक्ट्रॉन इसके पास हैं, तो इसके पास क्या होगा, एक वैकेंट ऑर्बिटल होगा। इसलिए जब ये पानी में जाएगा तो अपने आप को स्टेबल करने की कोशिश करेगा, अपने आप को स्टेबल करेगा। कैसे करेगा? ऑक्टेट कंप्लीट करके, क्योंकि अगर इसने अगर दे दिया तो क्योंकि इसका ये तो ड्यूप्लेट कंप्लीट करता है नहीं, तो ये देगा तो है नहीं, ये क्या करेगा, अपने आप को रखेगा, अपने अंदर रखेगा। तो ये क्या करता है, इस OH माइनस को क्या कर लेगा, एक्सेप्ट कर लेगा, और बना क्या लेता है ये पता है आपको, BOH4 ऐसा, माइनस प्लस पानी का H प्लस, पानी का H प्लस, ठीक है, पानी का H प्लस। इसलिए एन फैक्टर, इसको मैं हटा रहा हूं मैं, ठीक है, इसमें कंफ्यूज जाओगे वरना HCl का वाला तो बहुत ईजी है, अभी समझ जाओगे। चलो, इसीलिए for HBO3, for H3BO3, ठीक है, इसका जो एन फैक्टर होता है, फैक्टर कौन सा, N factor, N factor, N factor कितना होता है भाई, वो होता है सिर्फ और सिर्फ वन, ठीक है। तो इसको मैं क्या बोल सकता हूं, ये एक तरीके, ध्यान सुनना, मेरे वर्ड सुनना, ठीक है, इससे क्वेश्चन आया हुआ है। ये एक तरीके का एसिड है, एक तो वीक है क्योंकि H प्लस दे नहीं रहा है, ठीक है, इसीलिए वो वीक है, और यहां पर अगर मैं बात करूं वो दूसरे का H प्लस दे रहा है, इसीलिए ये क्या है आपका मोनो, मोनोबेसिक है, ठीक है, मोनो एसिडिक मोनोबेसिक है ये। क्लियर आ गया, मोनो है बस याद रखना, मोनो। क्लियर समझ में आ गया। तो ये एक तरीके का अजीब प्रकार का प्राणी है, <laughs> ठीक है, जो H प्लस खुद से भी नहीं देता, दूसरे से डलवाता है, ठीक है ना। क्लियर। तो ये आपको याद रखना है, ये काफी ज्यादा आईएमपी पॉइंट है। और एक चीज क्या याद रखोगे, H प्लस वो वाला निकलेगा, H प्लस वो वाला निकलेगा जो ऑक्सीजन से जुड़ा हुआ है, H प्लस वो नहीं निकलेगा जो डायरेक्ट एलिमेंट से जुड़ा हुआ है या फिर सेंट्रल से जुड़ा हुआ है, ठीक है। क्लियर है। N A, N H O three का भी सेम है, मतलब एच एन ओ थ्री का, एन एच ओ थ्री नहीं, एच एन ओ थ्री का भी सेम ही है, उसमें भी आपको पूरा ही क्लियर हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ गया। अब सेम चीज किस में होती है सर, बेस में होती है। चलो आ जाओ, बेस की बात करते हैं, आ जाओ। बेस में क्या होगा, कोई भी एक सॉल्यूशन है उसके अंदर में से जितने OH निकल रहे होंगे वो एन फैक्टर होगा। तो देखो एन फैक्टर की बात करते हैं, N factor, N factor and tractor for Base is directly equal to number of, number of OH minus ion liberate, liberating out from the solution. ये बहुत इजी है, इसमें कोई कुछ नहीं लगाना कि किससे क्या जोड़ा है, बिल्कुल नहीं लगाना, ठीक है। जैसे कि एग्जाम्पल देखो, इसको थोड़ा सा ऐसे हाईलाइट कर लिया करो तो नोट्स में अलग दिखता है। ध्यान से देखना आप, N A O H, N A O H, M G O H whole twice, ये तो सबके फेवरेट ही हैं। A L O H whole thrice, ये सारे के सारे, ये तो सबको पता ही होगा ना, ठीक है। तो इनके निकालना, चलो एन ए ओ एच का कैसे में टूटेगा sir? N A plus plus O H minus में, ऐसे डब्बा बना लेने का क्योंकि इससे मतलब है। M G two plus plus O H minus से कितने ओ एच माइनस? दो ओ एच माइनस सर। यहां पर क्या होगा? A L three plus plus तीन ओ एच माइनस, किससे मतलब? इससे मतलब, ठीक है। ये बैलेंस नहीं था, ठीक है, मैंने पहले ही बता दिया। देखो ये थ्री प्लस है ना, तो कहाँ से आया होगा, तो ये आपको ये थ्री इधर, यहाँ पर ऐसा हो जाएगा, ठीक है, ये थ्री इधर, इसका वन इधर, ठीक। तो ये तीन हो गए। तो बताओ अब एन फैक्टर क्या हो गया भाई? N factor is equal to one, N factor is equal to two, N factor is equal to three. Sir इनके निकाल क्यों रहे हो आप एसिड बेस के? <laughs> दिमाग में आया क्या? एसिड बेस के निकाल क्यों रहे हो? एसिड बेस के एन फैक्टर को निकालना, एन फैक्टर को पढ़ना इसीलिए ज़रूरी है क्योंकि आपको Equivalent Weight लगता है, और Equivalent Weight आप बिना उससे निकाल नहीं सकते, उसमें आपको एन फैक्टर डिवाइड करना पड़ेगा। सर Equivalent Weight तो आप बता ही नहीं रहे हो। Equivalent Weight for N A O H कितना होगा? 40 डिवाइड बाय 1 एन फैक्टर, ठीक है। M G O H equivalent weight for M G O H whole twice, अब इसका मॉलिक्यूलर मास निकाल लेना, तो मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ एम बाई टू, ठीक है। इसमें A L equivalent weight for A L O H whole thrice, इसका भी निकाल लेना, डिवाइड बाय थ्री। एल्यूमिनियम का तो पता ही होगा, ऑक्सीजन का आपका पता ही है कितना होता है, आठ होता है, सोलह होता है, सोलह होता है। हाइड्रोजन का वन, तो पुट कर दो तीन, खत्म। तीन बार उससे इंटू कर देना तो ये क्लियर हो जाएगा, ठीक है। देखो बेस में कोई कहानी नहीं है, एसिड में बहुत अलग कहानी है, तो उसको मत भूल जाना ये वाला, ठीक है। ठीक, इससे क्वेश्चन में बहुत बुरा फंसा सकता है वो, ठीक। और कोई चा-, और कोई क्वेश्चन ज़्यादा खास नहीं है जिसमें आप फंस सकते हो, इसमें फंसा सकता है। और एक इसमें ये वाला एक और होता है आपका H two P O three, ठीक है, उसमें ही फंस सकते हो, याद रखना, उसमें सिर्फ एक ही एच निकलेगा, बाकी के जो एच हैं वो डायरेक्टली अटैच फॉस्फोरस से हैं। देखो एग्जाम मैं आपको एक स्ट्रक्चर बता देता हूं अलग से ही, ठीक है, तो मैं यहां पर बता रहा हूं जो कि एक अलग से है ना, जैसे कि पी जो है वो डबल वो एक ओ और एक एच से जुड़ा होगा, बाकी के जो एच हैं वो इससे ही जुड़े हैं, ऐसे H three P O two, ठीक है, तो इसमें ही फंस सकते हो, ठीक है। ये वाले एच नहीं निकलेंगे, ये नहीं निकलेगा, ये वाला बस निकलेगा, तो एक ही एच प्लस होता है, एन फैक्टर वन आएगा, बाकी के मत लगा के जाना, तीन लगा के आ जाओ वरना, ठीक है, समझ में आ गया, एक दो तीन चार पाँच, बिल्कुल सही है ये। तो इसको जरा हाईलाइट कर देता हूं मैं, ठीक है, क्लियर। चलो अब ये हो गया अपना। अब बात करते हैं एक सॉल्ट की। सॉल्ट में क्या होगा, दोनों भाई बहुत सारे सॉल्यूशन हो सकते हैं, सबका आपको निकालने आ सकता है। ये सॉल्ट की बात करते हैं, आ जाओ। सॉल्ट का कैसे निकालोगे, फिर से हाईलाइटर। सॉल्ट का कैसे निकालोगे, NaCl है आपके पास, मान लेते हैं आपके पास क्या है, एक NaCl है, ये हटाने के लिए नहीं है। NaCl is a salt, सभी जानते हैं, जो कि NaOH और HCl से मिलकर बना हुआ है। क्या करेगा ये सर, यहाँ पे ना तो ये H plus देगा ना ही OH माइनस देगा, लेकिन आयंस तो देगा ना, Na plus Cl minus तो देगा ही कि नहीं देगा, देगा ना, बस, ठीक है। तो क्या होगा, आपको क्या करना है, वो सॉल्यूशन देखना है जिसके अंदर मैं या तो पॉजिटिव काउंट कर लो या तो नेगेटिव काउंट कर लो। इसका मतलब या और और है, डिवाइड नहीं है, वरना पॉजिटिव डिवाइड बाय नेगेटिव कर दो, ठीक है। तो यहां पर एन फैक्टर या तो इसका देख लो या तो इसका देख लो, दोनों सेम ही है, तो यहां पर ये क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। सी ए सी एल टू या फिर M G C L two कितना होगा भाई, C A two plus plus दो सी एल माइनस, ये होगा, ठीक है। A L C L three क्या होगा भाई, A L three plus plus three C L minus. अब यहां पर ध्यान देना एक अच्छे तरीका, एक दूसरा चीज, एन फैक्टर तो इसका वन है क्योंकि दोनों दोनों सेम ही थे, नंबर एक एक ही है सामने, ठीक है, इसके सामने भी वन है, इसके सामने भी वन है, है ना। कैल्शियम की बात करो, कैल्शियम दे रहा है two plus, two plus, charge कितना है टू प्लस, तो एन फैक्टर कितना हो गया, दो हो गया। सर मुझे प्लस से नहीं निकालना, नेगेटिव से निकालना है, तो निकाल लो, क्या दिक्कत। देखो ये आपके पास क्लोरीन कितना है, माइनस वन, तो इसका एन फैक्टर कितना होगा, माइनस वन, लेकिन सर सेम तो आ ही नहीं रहा, अरे दो भी तो है सामने, तो टू इंटू माइनस वन होगा ना, तो कितना हो जाएगा, माइनस वन ही, माइनस टू ही तो होगा। और एन फैक्टर में माइनस प्लस मत लिख के आना, आपका जो आएगा वो पॉजिटिव होगी, वैल्यू हमेशा पॉजिटिव होगी, याद रखना, वरना आपका Equivalent Weight नेगेटिव में आ जाएगा। कैसे देख लो, अगर मैंने क्या कर दिया ना, equivalent weight is equal to होता क्या है आपका, मोलर मास divide by N factor, जिसको कई लोग वैलेंसी बोल लेते हैं, ठीक है। वैलेंसी तब बोलो जब सिंगल एटम प्रेजेंट है, तब आपको चलेगा। एन फैक्टर ऐसे बोला करो नॉर्मली जब मॉलिक्यूल रिएक्शन दी गई हो आपको, है ना। चलो Equivalent Weight और आप यहाँ पे ध्यान से देखो, मोलर मास मान के चलते हैं आपका 40 आया, ये आ गया 40, ठीक है, मान के चलो एग्जाम्पल है, ठीक है। माइनस आप एक काम करो एम ही मान के चलो, एम, और एन फैक्टर आप इसकी तरह लेके आ गए माइनस टू, ठीक है। तो ध्यान से देखो Equivalent Weight आपका ना माइनस एम हो जाएगा, माइनस एम बाई टू हो जाएगा। और वेट कभी माइनस में होता है क्या? वेट कभी माइनस में होता है क्या? अरे वेइंग मशीन को अगर नीचे से उठाओगे ना तब माइनस पहुंचेगा वो, नीचे से उठाओगे तो नीचे से उठाएँगे क्यों, वेट तो ऊपर से चढ़ के नापोगे ना, ठीक है, तो पॉजिटिव में ही आएगा, इसीलिए इसमें मॉड लगा दो बढ़िया, और क्या करो मॉड में हमेशा वैल्यू पॉजिटिव आएगी। क्लियर है, समझ गए ना आप? बस इसको ऐसे समझो। तो ये आपको निकालना है, तो एक काम करना, नेगेटिव का काउंट करो या पॉजिटिव का काउंट करो, लेकिन वैल्यू हमेशा पॉजिटिव में लिखेंगे। A L C L three की बात करो तो ए एल जीरो से प्लस थ्री चला गया, ये सब चीज छोड़ो, इसके ऊपर कितना चार्ज है, थ्री प्लस चार्ज है, तोड़ के हमेशा देखना पड़ेगा। तो बनाओ कितना कितना आएगा, N factor is equal to three, खत्म। और भी देख सकते हो A L two S O four whole thrice, ठीक है, ये भी तो सॉल्ट ही है, A L two S O four whole thrice, ये भी तो सॉल्ट ही है। यहां पर क्या होगा, सेम ही होगा, देखो ध्यान से देखना, एन फैक्टर निकालो, इसका तोड़ना पड़ेगा अब इसको, दो एल्यूमिनियम है, ए एल थ्री प्लस होता है, प्लस एस ओ फोर के ऊपर टू माइनस होते हैं, लेकिन ये तीन प्रेजेंट है, तीन एटम है ना, तीन है, देखो तीन है ये पूरा का पूरा, इसको पकड़ो तीन, ये तीन लगा, इसके पास दो लगा, दो लगाया, ठीक है। एन फैक्टर बताओ कितना होगा सर, इसके ऊपर जितना चार्ज है वही होगा, चार्ज कितना है सर थ्री, तो यहां पर हो जाएगा थ्री। फिर वही बात गलत कर दिया, क्यों? ये देखो टू के इंटू भी तो होगा ना, ये वाला टू का इंटू होगा तो इंटू टू करना पड़ेगा, N factor will be six, बहुत अच्छे, ये हो जाएगा फिक्स, आंसर आएगा सिक्स। क्लियर, समझ गए? तो यहां पर ये था आपका कौन सा, ये है <clears throat> आपके एसिड्स, बेस एंड सॉल्ट्स का। अब जो मेन डिफिकल्टी आती है वो आती है जब आपको मिल जाए Redox रिएक्शंस, तब आपको एन फैक्टर निकालने में दिक्कत आती है, वो अपन पढ़ेंगे आगे। क्लियर है? चलो इतना लिखो, ये आपके दो चीज, टोटल तीन चीज में ना। चलो अब एन फैक्टर का जो कॉन्सेप्ट है वो अपन इस आगे वाली जो video है उसमें अपन कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि उसमें जो Redox Reaction है उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा केसेस वगैरह आपको पूछे जाएंगे कि अगर आपको मान लो कि एक जो एलिमेंट है पूरे रिएक्शन में वो रिड्यूस हो रहा है तो क्या होगा, दो एलिमेंट रिड्यूस हो रहे हैं तो क्या हो रहा होगा, एक रिड्यूस हो रहा है ऑक्सीडेशन नंबर एक है लेकिन वो सेम ही तो शो कर रहा है, ठीक है, दूसरी साइड पर जाके भी सेम ऑक्सीडेशन नंबर शो कर रहा है, चार्ज उसका सेम है, तो क्या होगा। तो ये सारे के सारे केसेस जो हैं वो आपका लंबा खिंच जाएगा और मुझे पता है आप लोग ज़्यादा देर तक तो टिकते हो नहीं, ठीक है। इसलिए अब मैं मिलूंगा आपसे आने वाले वीडियो में और मैं मिलूंगा वहाँ LearnoHub फ्री पर बेस्ट जहाँ याद रखना, प्रैक्टिस जरूर करें, ठीक है। ख्याल रखिएगा, मिलते हैं आगे, बाय बाय।